हेलो सिविल इंजीनियर्स, मैं हूं Sandeep Singh, professional estimation and billing engineer, और आप सभी इंजीनियर्स के लिए कॉर्पोरेट ट्रेनर। इंजीनियर्स, मैं आप सभी का reinforce training institute for civil engineers के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर स्वागत करता हूं। और आज मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा कि जो आपके पास ब्रिज की ड्राइंग्स होती हैं उसमें जो आपको Abutment दिया रहता है, जो आपकी Approach slab दी रहती है, उसका किस तरह से एनालिसिस करते हैं, ये आज मैं अपने सेशन में डिस्कस करूंगा। जो मेरा प्रीवियस सेशन था उसमें मैंने आपको बताया था कि जो मेजर ब्रिज होता है वो क्या होता है, मेजर ब्रिज का स्पान के बिहाफ पे किस तरह से एनालिसिस करते हैं, किस तरह से ड्राइंग रीडिंग करते हैं, फाउंडेशन लेवल क्या होता है, रिवर का बेड लेवल क्या होता है और आपका फिनिश्ड रोड लेवल क्या होता है, ये सारी चीज़ें मैंने अपने प्रीवियस सेशंस में आपको बताई थी। अभी तक अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप हमारे YouTube channel reinforce training institute for civil engineers पर जाके देख सकते हैं और आपको वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक भी करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करिए। चलिए फिर आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम Abutment की बात करते हैं। तो Abutment आप देखेंगे जो ब्रिज के दोनों एंड्स होते हैं, स्टार्टिंग और आपका एंड, दोनों पर आपको Abutment दिया रहता है। ब्रिज के दोनों साइड आपका Abutment होता है। तो Abutment क्यों प्रोवाइड किया जाता है? Abutment हम इसलिए प्रोवाइड करते हैं क्योंकि जो आपका रोडवे होता है, रोडवे को हम ब्रिज से कनेक्ट करते हैं और रोडवे को ब्रिज से कनेक्ट करने के लिए हमें क्या बनाना होता है, Approach बनाना होता है। और Approach कैसे बनाते हैं, हम Approach को अर्थ फिल करके, सॉइल फिल करके बनाते हैं। तो उस सॉइल को रिटेन करने के लिए, उस सॉइल को होल्ड करने के लिए हम लोग क्या देते हैं, Abutment प्रोवाइड करते हैं, जिससे आपका उसका लेटरल मूवमेंट ना हो। तो आप यहाँ पे देखेंगे ड्राइंग्स में आपको Abutment किस तरह से दिया रहता है, तो आप ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा। ये देखेंगे आपको ये पहला Abutment दे रखा है, ये ये आपका फर्स्ट Abutment है ए वन, और बीच में आपको पियर्स दे रखे हैं P one, P two, P three, P four, यहाँ पे आपको पियर पी फाइव दे रखा है और ये आपको पियर पी सिक्स दे रखा है। आप दूसरा एंड देखेंगे तो वहां पे भी आपको Abutment ए टू मिलेगा। ये देखेंगे आप, ये आपको Abutment ए टू दे रखा है यहाँ पे, ये देखेंगे जो आपका पियर है पी सिक्स, उसके जस्ट बाद आपको ये आपको Abutment ए टू दे रखा है। तो ब्रिज के दोनों एंड्स पे आपको इस तरह से Abutment मिलेंगे। कभी-कभी ड्राइंग्स में आपको दोनों Abutment दिखा देता है, कभी-कभी आपको एक Abutment ही देता है, तो वो आपको एनालिसिस करना पड़ेगा। नेक्स्ट आप देखेंगे तो सबसे पहले हम लोग क्या करने वाले हैं, आपका जो Abutment होता है उसका हम प्लान देखेंगे कि वो किस तरह से होगा। ये देखेंगे, ये आपको क्या दे रखा है, Abutment का ये आपको प्लान दे रखा है।
जब भी आपके पास कोई ब्रिज का ड्राइंग आएगा तो इसमें आपका Abutment आपको कुछ इस तरह से दिया रहता है। इस प्लान में आपको क्या-क्या मिलेगा? इस प्लान में आपको पीसीसी दिखाई दे रहा है, आपको Abutment का फाउंडेशन दिखाई दे रहा है। बेसिकली Abutment को मैं तीन पार्ट में डिवाइड करता हूँ। सबसे पहले आपका Abutment का फाउंडेशन आता है, उसके बाद आपका Abutment आएगा और उस Abutment के ऊपर आपका Abutment का कैप आएगा और उसके ऊपर हम लोग Approach slab को रखते हैं। यहाँ पे देखेंगे जो Abutment हम फाउंडेशन यूज कर रहे हैं, जो हमारा Abutment में जो फाउंडेशन यूज हो रहा है वो कौन सा फाउंडेशन है? आपका ओपन फाउंडेशन है। बेसिकली ब्रिज में दो टाइप के फाउंडेशन होते हैं, एक आपका ओपन फाउंडेशन होता है और एक आपका डीप फाउंडेशन होता है। तो यहाँ पे हम ओपन फाउंडेशन का यूज कर रहे हैं और ओपन फाउंडेशन में आपका कौन सा यूज होता है? हमेशा ट्रेपेजियम फाउंडेशन यूज होता है। ट्रेपेजियम फाउंडेशन क्यों प्रोवाइड करते हैं? बेसिकली आप सभी लोग सोचते हैं कि ब्रिज में हमेशा पाइल्स यूज होता है, पाइल फाउंडेशन यूज होता है, ऐसा नहीं है। यदि आपका सॉइल बेरिंग कैपेसिटी अच्छा है, वो अच्छा से लोड बियर कर सकता है, तो उस केस में हम ये ओपन फाउंडेशन भी प्रोवाइड कर सकते हैं, क्योंकि जो ट्रेपेजोइडल फाउंडेशन है वो कितना भी लोड बियर कर सकता है। क्योंकि जो आपका ट्रेपेजोइडल फाउंडेशन उसका जो मेन एडवांटेज है वो क्या है कि उसमें पंचिंग फेलियर के चांसेस नहीं होते हैं। ऑलमोस्ट आपके जीरो चांसेस होते हैं पंचिंग फेलियर में। आपका ट्रेपेजोइडल फाउंडेशन कभी भी पंच डाउन नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? क्योंकि जो इसका टॉप एरिया होता है वो Abutment के एरिया के ऑलमोस्ट बराबर होता है, यही इसका बेनिफिट है। तो आप इसका देखेंगे प्लान, तो आपको ये प्लान दे रखा है। इस प्लान में आपको सारी चीजें देखेंगे, मैं आप, मैं आपको एक एक करके समझाने की कोशिश करता हूँ कि किस तरह से चीजें दे रखी हैं। तो सबसे पहले आप ये देखेंगे आपको पीसीसी दे रखा है, ये ये देखेंगे सबसे पहले आपको ये पीसीसी दे रखा है। ये आपको क्या दे रखा है, यहाँ पे पीसीसी दे रखा है। और पीसीसी कितने का दे रखा है वो भी आपको यहाँ पे डिटेल में लिखा हुआ है। ये देखेंगे आपको ये पीसीसी दे रखा है, 100 एम थिक लेबलिंग कोर्स है। इसके बाद देखेंगे ये आपका Abutment दिखाई देगा आपको इसमें, ये देखेंगे ये आपको क्या है, Abutment है, ये आपको Abutment दे रखा है और इसमें आपको जो रिटर्न वॉल है वो भी दिखाई देगी। ये आपको रिटर्न वॉल है, ये देखेंगे आप, ये आपको क्या दे रखा है, रिटर्न बॉल दे रखा है। और यहाँ पे एक हॉन्च बन रहा है, ये देखेंगे 300 बाई 300 एम का हॉन्च बन रहा है। ये दोनों 90 डिग्री पे कनेक्ट हो रहे हैं, तो यहाँ पे आपका फेलियर के चांसेस रहते हैं। तो हम यहाँ पे क्या प्रोवाइड कर देते हैं, एक हॉन्च प्रोवाइड कर देते हैं जो आपका बेंडिंग मोमेंट को रजिस्ट करता है। इसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे आपको ये फिल्टर मीडिया दे रखा है। फिल्टर मीडिया किस लिए दिया जाता है, आपके बीप होल्स प्रोवाइड किए जाते हैं। जो आपका Abutment होता है उसमें हम लोग क्या प्रोवाइड करते हैं, बीप होल्स प्रोवाइड करते हैं, जिसके थ्रू आपका वाटर ड्रेन करता है। रेनी सीजन्स में क्या होता है, आपका जो आपकी अप्रोच होती है उसमें वाटर इंग्रेंस कर जाता है। उस वाटर जो इंग्रेंस करता है उसको हमें क्या करना होता है, ड्रेन आउट करना होता है। तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, बीप होल्स बनाते हैं। उस बीप होल्स के जस्ट पहले आपको इस तरह से ये फिल्टर मीडिया बनाया जाता है। आप ये देखेंगे यहाँ पे ये आपका फिल्टर मीडिया है और फिल्टर मीडिया के जस्ट बाहर आपको बी होल्स मिल जाएंगे, जो कि मैं आपको ऊपर दिखाऊंगा किस तरह के बी होल्स होते हैं। बी होल्स से क्या होता है, आपका वाटर ड्रेन आउट करता है, क्योंकि पहले से ही आपका जो Abutment है, जो आपका रिटर्न वॉल है, उसके ऊपर पहले से ही आपका सॉइल का प्रेशर आ रहा है। ऊपर से अगर वाटर का प्रेशर आएगा तो वो आपका फेल हो जाएगा। तो आपका वाटर का प्रेशर है, उसको रिलीज करना है तो उसके लिए हमें बी होल्स प्रोवाइड करने पड़ेंगे। तो ये आपका कुछ इस तरह से आपको प्लान दिखाई देगा। जो आप ये वाला पोर्शन देख रहे हैं, ये क्या है, आपका रिटर्न वॉल है, और ये क्या है, आपका Abutment है। आपको प्लान में इसी तरह से दिखाई देगा। अभी हम इसका क्या करते हैं, एक सेक्शन देखते हैं। जस्ट ऊपर आपको क्रॉस सेक्शन दे रखा है, ये देखेंगे, मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ किस तरह से चीजें होंगी इसमें। ये देखेंगे आपको ऊपर ये आपका Abutment का ये पूरा आपको क्या दे रखा है, ये पूरा आपको Abutment का क्रॉस सेक्शन दे रखा है। ये देखेंगे क्रॉस सेक्शन ऑफ Abutment. तो इसमें आपको सारी चीज़ें डिटेल में दिखाई देंगी कि इस तरह से चीज़ें हो रही हैं। तो यहाँ पे आपको ये भी पता चलेगा कि आपका क्या है, ये ट्रेपेजियम फाउंडेशन दे रखा है। तो इसमें सबसे पहले आपका पीसीसी आएगा। ये देखेंगे सबसे पहले आपका ये क्या पीसीसी आ रहा है, ये जो कि आपको हंड्रेड एम थिकनेस का दे रखा है, और उसके जस्ट बाद आपका ये ट्रेपेजियम फाउंडेशन आ रहा है। तो ट्रेपेजियम फाउंडेशन किस तरह से है वो भी आप देखेंगे। ये इस तरह से हमारा क्या है, ट्रेपेजियम फाउंडेशन है। तो इसका जो रेक्टेंगल वाला पार्ट है उसका आपको ये डेप्थ भी दे रखा है, कितना दे रखा है, ये डेप्थ आपको ये फोर हंड्रेड एम दे रखा है। और जो ऊपर आपका जो टेपर्ड हो रहा है उस टेपर्ड का जो आपको डेप्थ दे रखा है वो कितना दे रखा है, आपको थ्री फिफ्टी दे रखा है। तो ये क्या है, आपका Abutment का फाउंडेशन है, जो कि क्या है, आपका ट्रेपेजियम है। Abutment का आप ये देखेंगे आपको ये ब्रेथ दे रखा है, ये ये देखेंगे आपको Abutment का आपको यहाँ पे ब्रेथ दे रखा है सेवन थाउजेंड थ्री फिफ्टी मिलीमीटर आपको Abutment का ब्रेथ दे रखा है। आप लेंथ देखेंगे तो आपको ये लेंथ यहाँ पे ये नीचे मिल जाएगा प्लान में। नेक्स्ट आप देखेंगे आपको ये Abutment दे रखा है। Abutment आपको कहाँ दे रखा है, ये आपका Abutment है। ये जो आप देख रहे हैं वो आपका क्या है, Abutment है। और जो Abutment का हाइट है वो कितना दे रखा है, ये आपको Abutment का हाइट दे रखा है।
4432 मिलीमीटर आपको Abutment का हाइट दे रखा है। ये देखेंगे Abutment में आपको ये बीफ होल्स भी दे रखे हैं। ये देखेंगे ये आपका फर्स्ट बीफ होल है और ये आपको सेकेंड बीफ होल दे रखा है, जिसके थ्रू आपका जो वाटर है वो ड्रेन आउट करेगा। और इसके जस्ट ऊपर देखेंगे तो आपको क्या आएगा, ये आपका Abutment का कैप आएगा। ये देखेंगे आपको Abutment का कैप का पूरा डिटेल दे रखा है। यहाँ पे पूरा Abutment का कैप आ रहा है। यहाँ पे देखेंगे तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। ये देखेंगे इन्होंने यहाँ पे Abutment कैप का अलग से सेक्शन बना के आपको दिखाया, जिससे आपको सारी चीजें सही से समझ में आए। तो ये देखिए आपको पूरा आपका ये Abutment का कैप दे रखा है। इस कैप में क्या है आप देखेंगे तो आपको चीजें समझ में आएंगी। ये देखेंगे इस तरह से कुछ ये आपका Abutment का कैप है, जिसका जो ब्रेथ है वो कितना है, जितना आपका जो Abutment है उसका ब्रेथ है वो आपका 850 मिलीमीटर आपको दे रखा है। और ये इस तरह से कुछ आपका ये Abutment आएगा। ये क्या है, पूरा Abutment का कैप है। ये ये क्या है, आपका Abutment का कैप है। और ये वाला जो पार्ट आप देख रहे हैं ये इस तरह से, इसको हम क्या बोलते हैं, ब्रैकेट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ब्रैकेट बोलते हैं। ये मोस्टली आप प्रोजेक्ट देखेंगे उसमें आपको 300 mm का स्टैंडर्ड ब्रैकेट रहता है। अब हम ये ब्रैकेट क्यों प्रोवाइड कर रहे हैं, पहले आप ये देखिए। Abutment के साथ आपको क्या दिया रहता है, ब्रैकेट दिया रहता है। ये जो पोर्शन आप देख रहे हैं ना, ये वाला जो थोड़ा सा बाहर निकला हुआ है इस तरह से, तो उसको हम क्या बोलते हैं, ब्रैकेट बोलते हैं। ब्रैकेट इसलिए प्रोवाइड करते हैं क्योंकि जो हम ये Approach slab प्रोवाइड करने वाले हैं, Approach slab को होल्ड करने के लिए आपका क्या होता है, ब्रैकेट होता है। ये आपका Approach slab है। ये देखेंगे ये आपका क्या आ रहा है, Approach slab आ रहा है। ये तो जो आपका Approach slab इस तरह से आएगा और ये इस तरह से आके यहाँ पे होल्ड हो जाएगा। तो ब्रैकेट आपका Approach slab को होल्ड करने का काम करता है, वो चीज़ है। और यहाँ पे आपको काफ़ी डिटेल्स दे रखे हैं। ये देखेंगे आपको ये पेडिस्टल दे रखा है यहाँ पे, और यहाँ पे बियरिंग्स दे रखी है। ये मैं आपको किसी नेक्स्ट सेशन में डिटेल में डिस्कस करूंगा कि आपकी बियरिंग्स क्या होती हैं, और इसके ऊपर आपका क्या आएगा, बियरिंग्स के ऊपर आपका गर्डर आ जाएगा। तो उसको भी मैं आपको किसी नेक्स्ट सेशन में डिस्कस करूंगा। तो इस तरह से आपको चीज़ें डिटेल में दे रखी हैं। नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं कि जो आपका Approach slab है वो क्या होता है। तो Approach slab अगर आप प्लान में देखेंगे तो आपको कुछ इस तरह से दिखाई देगा। इसमें आप सही से नहीं समझ पाएंगे तो आप इसको प्लान में देखिए, ये देखेंगे यहाँ पे ही आपका Approach slab दे रखा है। ये जो आप देख रहे हैं वो क्या है, आपका Approach slab है। प्लान में आप देखेंगे तो आपको कुछ इसी तरह से दिखाई देगा। ये देखेंगे, ये आपका Approach slab दे रखा है, ये दोनों साइड आता है। ये क्या है, आपका Approach slab है, और जो Approach slab है उसका जो ब्रेथ है वो कितना है, ये आपका Approach slab का ब्रेथ दे रखा है, जो कि आपका करीबन करीबन साढ़े तीन मीटर का दे रखा है। और इसकी जो लेंथ है वो कितनी हो जाएगी, Approach slab की लेंथ जो आपकी जो प्रपोज्ड वाइडनिंग है उसकी जो लेंथ है उसके बराबर हो जाएगी। ये आपको करीबन साढ़े सात मीटर का Approach slab का लेंथ हो जाएगा। अब बात ये आती है कि हम Approach slab क्यों प्रोवाइड करते हैं। Approach slab इसलिए प्रोवाइड किया जाता है, यहाँ पे आप देखेंगे ऊपर तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। ये क्या है, बेसिकली Approach slab का प्लान है। आप इसको सेक्शन में देखेंगे तो आपको चीज़ें क्लियर हो जाएंगी क्यों प्रोवाइड किया जाता है। ये देखेंगे यहाँ पे आपको चीज़ें बिल्कुल क्लियर समझ आएंगी। ये आपको Approach slab दे रखा है, ये देख रहे हैं, ये क्या है, आपका Approach slab है। ये देखेंगे ब्रैकेट के ऊपर ये ऊपर होल्ड हो रहा है। यहाँ पे देखेंगे Approach slab का जो ब्रेथ है वो आपको कितना दे रखा है, 3500 मिलीमीटर दे रखा है। इसकी जो थिकनेस होगी वो स्टैंडर्ड होती है 300 मिलीमीटर। अब ये देखेंगे Approach slab यहाँ पे आ रहा है। Approach slab कहाँ पे प्रोवाइड करते हैं, जब आपका जो रोडवे है वो ब्रिज से कनेक्ट होता है तो अप्रोच के थ्रू कनेक्ट होता है। तो उस अप्रोच से कनेक्ट करने के लिए यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, Approach slab प्रोवाइड करते हैं। वो इसलिए प्रोवाइड करते हैं क्योंकि ये क्या है, आपका Abutment है, और यहाँ पे क्या है, आपका अप्रोच है। तो यहाँ पे क्या होता है, आपको प्रॉपर तरह से कॉम्पैक्शन नहीं हो पाता है। यहाँ पे जो हम सॉइल फिल करते हैं Abutment के जस्ट पीछे जो आपकी सॉइल फिल होती है, जो आपका अर्थ फिल होता है, उसमें क्या होता है, कॉम्पैक्शन नहीं हो पाता है। कॉम्पैक्शन नहीं होगा तो फिर उसमें सेटलमेंट के चांसेस रहेंगे। तो इसलिए हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, एक आरसीसी का slab प्रोवाइड कर देते हैं जो कि आपका अप्रोच वे को ब्रिज से कनेक्ट करता है। तो उसको हम क्या बोलते हैं, Approach slab बोलते हैं, वो चीज़ है। तो ये सारी चीज़ें आज मैंने आपके साथ डिस्कस की हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ, फेलो सिविल इंजीनियर्स के साथ आप इसको शेयर करिए। और अगर आप इसी तरह से क्वालिटी कंटेंट देखना चाहते हैं एज पर नीड और as per demand of construction industry, अगर आपको क्वालिटी कंटेंट देखना है तो आप हमारे, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए, Reinforce Training Institute for Civil Engineers। तो आपको इसी तरह से क्वालिटी कंटेंट मिलता रहेगा। Okay, thank you so much and see you in the next video.